नमस्कार दोस्तों आपका स्वागत है दोस्तों हिंदू संस्कूती में सिवलिंग पर बिली पत्र चड़ाने का वितान है किन्तों क्या आप जानते हैं इसे सिवलिंग पर चड़ाने का क्या प्रभाव होते हैं इस वीडियो में जानेंगे बिली पत्र के चड़ावे के पीछे का विज्ञान दोस्तो हमारी चैनल पर भारतिया प्राचिन संस्कूती के रित्रिवाज और विद्यों के साथ जुड़े विज्ञान के विशे में जानकरी दी जाती है यदि आपको ऐसी जानकरी चाहिए तो हमारी चैनल के अन्य वीडियो देख सकते हैं जिसकी लिंक डिस्क्रिप्शन में दी गई है चलिए जानते हैं बिली पत्र की विशेष्टा के बारे में वैसे तो पुराणों के अनुसार इसे शिवजी को प्रिये बताया गया है पर यह एक अध्भूत और शदी भी है इसके कई सारे भूंतर्म व्यक्ति के शरीर और स्वसंत अंदर की बीमारियों में लापका रख है बिली पत्र में सबसे अधिक सुक्ष्मा एनरजी वाइब्रेशन को गरहन करने की शक्ती होती है शिवलिंग एक प्रकार के उर्जा स्त्रोत होते हैं जो व्यक्ति को खास प्रकार से प्रभावित करती है इसी कारण से सिवालाई में बैठने का महत्व वेदिक संस्तुति में बताया गया है शिवलिंग पर बिली पत्र चड़ा कर यदि कोई व्यक्ति उसे अपने पास रखे तो उसके शरीर और मन पर विशेश शकारत्मत प्रभाव का अनुभव किया जा सकता है शिवलिंग पे होने वाली जल की धारा से जब यह जल पत्तो पर पढ़ता है तब पत्तो के शुक्ष्म छिद्रों से जो वायू निकलती है वह विशेश प्रकार की अरोमा उत्सरजित करता है अरोमा थेरापी के विशेश अग्या के अनुसार यह स्वजन तंत्र के लिए लापकारी होती है पत्तो से निकलने वाली वायू का अनुभव करना चाहते हो तो एक छोटा सा प्रयोग कर सकते हैं गरम पानी में कोई भी वनस्पती के पत्तो को डाले और फिर देखे वायू का उत्सरजन बबल के रूप में देखने को मिलता है बिली पत्र की अरोमा एक तरह से सकारत्माक उर्जा का उत्सरजन है जो व्यक्ति के स्थूल और सुक्सम सविर पर प्रभाव करता है दोस्तो इस तरह बिली पत्र के विशेज उप्योग को पुजा विदी से जोड़कर हमारी संस्कूति ने मनुष्य के लाप के लिए समाविश किया है दोस्तो यदि आपको यह जानकारी अच्छे लगी हो तो वीडियो को लाइक और शेयर करें इस तरह के अन्य वीडियो को देखने के लिए चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें धन्यवाद चैस्टी कृष्ण